अब हम study कर रहे हैं algebra की multiplication में double multiplication पहले हम समझते हैं arm mathematics के अंदर जिस तरह हमापस रखाम है 3572 इसको हमें multiply करना है let's suppose 32 से arm mathematics में भी हम ये करते हैं कि पहले 2 से सब को individual multiply करते हैं 224 274 14 25 से 10 ओर 1 11 23 से 6 ओर 1 7 एक के नीचे क्रास लगा के अब हम दूसरी जो रखाम है 3 उससे सब को multiply करते हैं 32 से 6 37 से 21 2 करी 235 से 15 ओर 2 17 1 करी 33 से 1 33 से 9 ओर 1 10 तो आपने देखा कि पहले हमें ने 2 से सब को multiply किया फिर 3 से सब को multiply किया और लास्ट में हम इनको add कर लेते हैं 4, 4, 6, 10, 3, 14 और लास्ट बिल्कुल इसी तरीक से अलजबरा में भी यहां पर यह दो नमबर दिये गए एक 4X प्लस का और एक 3Y प्लस का हमें इस से भी इस ब्रेकिट को multiply करना है और इस से भी इस ब्रेकिट को multiply करना है और जो जवाब आएगा फिर उसे हमें add करना है बिल् mathematics में करते हैं कि पहले एक नमबर से सब को multiply करते हैं और जो जवाब आता है उसको फिर जमा कर लेते हैं add कर लेते हैं बिल्कुल इसी तरीक से 4X को भी पहले हमें सब से multiply करना पड़ेगा 3Y को सब से multiply करना पड़ेगा और जो जवाब हैगा उसे हमें add करना पड़ेगा तो हम करते हैं इसको ठीक है तो सबसे पहले हम 4X से multiply करेंगे इस पूरी bracket को पहले हम इसको इस form में रख ले दें जहां हम दिखा सके हैं कि पहले हमें 4X को 2X माइनस 5Y से multiply करना है और फिर अगले स्टेप में हमें प्लस 3Y से इसी ब्रेकट को multiply करना है 2X माइनस का 5Y अभी हमने multiply किया नहीं है हमने form create करी है पहले 4X को हम इस पूरी bracket से multiply करेंगे फिर हम 3Y को पूरी bracket से multiply करेंगे अब multiply का माले शुरू करते हैं पहले साइन साइन से multiply इसके यहां पर साइन प्लस है अगर बाहर प्लस साइन है तो अंदर की साइन प्लस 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 यह एक जैसी साइन multiply होके प्लस आती है प्लस आप नहीं लिखते है फूर टूजा एट और और एकस को जब आप x से multiply करेंगे एकस की power square फिर इसके प्लस को इसके मानिस से multiply करेंगे तो मानिस फूर फाइवजा 20 और एकस को जब y से multiply करेंगे तो दोनों क्यूंके मुक्तलिफ बेस हैं जब boles मुक्तलिफ होती हूँ तो एकसाद उतर जाती है अब हम इस plus three y से इसको multiply करेंगे trillion plus three splish twolay होगा plus जब आएगा थी टू जा सिक्स को जब आप x मुक्तलिफार करेंगे। दोनों बेस मुक्तलिफ हैं जब मुक्तलिफ होते हैं तो इसे हम एक साज उतार लेते हैं X Y तर्टीब से मैंने लिखा है अलजबरा में पहले X आता है तो X बाद में Y आता है तो Y अब इस 3Y को हम मल्टिप्लाई करेंगे माइनस का 5Y से तो प्लस पहले multiply होगा इस माइनस से मुक्तलिफ साइन माइनस देती है त्रीट फाइव जर फिफ्टीन और यह वाला वाई इस वाई से multiply होके हो जाएगा वाई स्कॉर इसलिए कि बेस सेम है जब बेस सेम होती है तो पावर्स एड होती है अगले स्टेप में हम देखने हैं कि यहाँ पर यह माइनस का 20XY है और यहाँ पर फिलस का 6 होती है क्योंकि इन दोनों के बेस सेम है लहादा यह प्लस या माइनस हो सकते हैं अब सोचना ही है कि यह प्लस होंगे या माइनस होंगे तो हम यह बात जानते हैं कि अगर साइन मुक्तलिफ हो तो माइनस होते हैं लेहाजा 20 में से 6 को माइनस करेंगे 14xy दोनों में बड़ा कौन है यहां 20 बड़ा है तो 20 की साइन जवाब में आएगी और माइनस कर फिफटीन वाई स्कौाइर एस इस हम लिख देंगे तो इस तरह से अलजबरा में दो ब्रेकट्स मल्टिप्लाय होती है और यह डबल मल्टिप्लिकेशन समझ लीज़े आपके एक नंबर पहले पूरी ब्रेकट्स से मल्टिप्लाय होगा फिर दूसरे नंबर सब्सक्राइब इस इस वाली ब्रेकट्स मुल्टिप्लाय करना एक बात भी जहन में रखने चाहिए जब दो ब्रेकट्स के दरमयान कोई साइन ना हो तो यह ऑटामेटिक लिए बाइडी इवाल्त हम समझ लेते हैं कि यह दोनों बेटीकट एक दूसरे से मल्टिप्लाय हों लेहाद 7x² को भी इस पूरी प्रेकेट से मल्टिप्लाइ करना है वो माइनस के 8y² को भी इस पूरी प्रेकेट से मल्टिप्लाइ करना है तो पहले हम इसकी फॉर्म बना लेते हैं मुल्टिप्लाइ करना है 3x2-7y2 है अब हम मुल्टिप्लाइ शुरू करते हैं यह प्लस का साइन है प्लस का साइन जब अंदर मुल्टिप्लाइ होगा तो साइन में कोई चेंज नहीं है 7 3 21 और x2 को एक सकुर स्कुर से मुल्टिप्लाइ करेंगे तो x की पावर 4 की ज龙 अधेर रिग्षार की मुथ्स का समय करेंगे गाbourne में माइनस i7 the 49 जब एक्सप्कार को स्कैर को मॉल्टिप्लाई करें से जिए आयाद दोनों oni को यह स्क्क कि दोनो साइन चैंज होंगी ये ब्लस है ये चैंज हो गया माइनस में ऐसे भी सोच सकते हैं ये सोच सकते हैं कि ये माइनस मौल्टिप्लाय ह।buसे मॉश्फसे मॉक्तलिफ साइन मौल ट्विप्लाय हो accomplished माइनस देती है 8 थे रिज़ा 24 जब जब y-square को आप x-square से multiply करेंगे तो क्यूंकि दोनों बेस मुक्तलिफ हैं लहाद इनको एक साथ उतार लिया जाएगा यह minus change होके plus में इसलिए के बाहर minus था यह minus minus plus हमने इसको किया 8-7 जा 56 और y-square को जब y-square से multiply करेंगे तो y की power 4 आजाएगी अच्छा जे अब हम देख रहे हैं कि यहां पर x-square y-square यहां पर भी और x-square y-square यहां पर भी यह दोनों बेस सेम हैं जब बेस सेम होते हैं तो हम या तो प्लस कर सकते हैं माइनस कर सकते हैं 21 x-square x-4 ऐसे लिखा इनके साइन एक जैसी है जब साइन एक जैसी हो तो ये दोनों प्लस होंगे 4 और 9, 13 केरी 1, 2 और 1, 3 और 4, 7 73, 49 को 24 में एट किया 73, X स्क्वाइर Y स्क्वाइर, यहां साइन किसका ऐगा यहां दोनों में जो बड़ा होता है, उसका साइन जवाब के साथ लगता है बाकी का प्लस 50 6 Y की पावर 4 होना चाहिए जब आपने यहां 2 को इससे मुल्टिप्लाई गया तो तो क्या आना चाहिए था है, यहां पर 4 आना चाहिए था तो इस तरह से हम डबल मुल्टिप्लाई कर रहे होता है